दोस्तों, पल्स पीड़ित व अन्य कंपनी से पीड़ित सभी पूरे भारतवर्ष को मैं नमस्कार करना चाहूँगा। दोस्तों, बहुत दिन के बाद में मौका मिला है कि हम आप लोगों को अपनी आवाज़ पहुंचाएं। दोस्तों, जब हम पहले कंपनी में काम करते थे तो हमारे पास कौन आता था? कंपनी आती थी या सीनियर आता था? सीनियर आता था ना। लेकिन सीनियर आने के बाद में तब हम लोग जुड़ते थे, कोशिश करते थे। लेकिन हमने जब शुरुआत में लड़ाई की शुरुआत की थी तो हमने पहले ही सीनियरों को अपने साथ लेने की कोशिश करी थी। तो इन सीनियरों ने हमारा जवाब क्या था? इन सीनियरों ने कहा, क्या कहा था पता है आपको? बोले आपको अगर लड़ाई लड़नी है तो मैनेजमेंट से लड़िए। और जब हमने मैनेजमेंट के खिलाफ लड़ाई लड़नी शुरू करी, ऑफिस बंद कराने शुरू कर दिए, लोगों से बात करनी शुरू कर दी, तो फिर इन लोगों ने कहा कि भाई आप अगर लड़ाई लड़नी है तो आप गवर्नमेंट से लड़िए। क्योंकि इन्होंने पहले जो पैसा जमा कराया उसमें भी चाल, और जब हमने लड़ाई शुरू करी उसमें भी चाल। तो दोस्तों, अब हम एक बात समझ चुके हैं, क्योंकि लगातार हमें 5 साल प्रयास करते हो गए और जो पैसा नहीं मिला वो सिर्फ इन्हीं की कमीशन ही मिला है। क्योंकि ये लोगों को गुमराह करते हैं, ये लोगों को कहते हैं कि नहीं पैसा बहुत जल्दी मिल जाएगा, और आपकी भी समझ में अब आ चुका है कि पैसा नहीं मिलेगा, अब आपकी समझ में आ रहा है। तो मैं आपसे एक अनुरोध करना चाहता हूं कि देखिए, मैं मुरादाबाद रविशंकर गौतम उत्तर प्रदेश से हूं और एक हमने पार्टी बनाई थी भारतीय लोक सेवा दल, उसका राष्ट्रीय महासचिव भी हूं। तो दोस्तों, हम आपसे एक बात और पूछना चाहते हैं कि अब जो लास्ट ऑप्शन था हमारा, आपने देखा ही था, 6 नवंबर का लास्ट ऑप्शन था। प्रधानमंत्री के आगे तो हम किसी से गुहार कर ही नहीं सकते, तो अब प्रधानमंत्री से भी करके देख लिया। लेकिन हमने अभी 3-4 महीने चुप रहने का फायदा ये देखा कि अगर हम ये लड़ाई जो है अगर अपने सीनियरों के द्वारा लड़ी जाए तो हो सकता है हम बहुत जल्दी कामयाब हो जाएंगे। उसका मकसद यह है कि हम अपने अपने सीनियर को साथ लेके चलें। और मैंने जो है अभी एक मीटिंग करी थी 3 मार्च को, कुछ रिजल्ट मुझे मिला और मैं अब 17 मार्च को मुरादाबाद, तो जो मुरादाबाद के आसपास के जो सीनियर हैं उनसे हाथ जोड़ के पुनः कहना चाहता हूं कि आप लोग आ जाओ, और अगर आप नहीं आते हो तो जहां भंगू बैठा है ना, वहां बैठाने का काम इन जिन लोगों के गरीबों के आपने पैसे लगवाए वहां पहुंचाने का भी काम इनका ही रहेगा। क्योंकि पहले संगठन आपको बचाता था, संगठन आपसे कहता था ठीक है कोई बात नहीं हम आपके साथ हैं, लेकिन अब संगठन आपके साथ नहीं। सारे संगठन के कर्मचारी जितने भी इसमें संगठन में लोग जुड़े हुए हैं वो आपकी बात को समझ चुके हैं, चाहे जो भी संगठन हो, पूरे भारत में जितने संगठन हैं सब वो आवाज दे चुके हैं कि अगर हमने इन सीनियरों के खिलाफ अगर कार्रवाई करी तो हम बहुत जल्दी कामयाब हो जाएंगे। तो दोस्तों 17 मार्च मुरादाबाद मैंने ईएम्स और सीनियर ईएम्स की एक बैठक बुलाई है और खास करके मैं मुरादाबाद के लोगों से कहना चाहता हूं, बिजनौर के लोगों से कहना चाहता हूं और शंभल, चंदोसी, रामपुर, दोस्तों अगर आप लोग नहीं आए तो जो अंजाम भंगू का हो रहा है वो तुम्हारा कराने के लिए हम एक बहुत बड़ी रणनीति तैयार कर चुके हैं। उस रणनीति में वही लोग आएंगे जो हमारे साथ रहेंगे और वो रणनीति आपको दिखाई जाएगी कि क्या है। जहां भंगू बैठा है वहां तुम्हारा बैठाने का काम भी हमने शुरू कर दिया है। और मैं मुरादाबाद से कहना चाहता हूं, मैंने 5 साल अपनी लाइफ के खत्म किए हैं, तो तुम्हें भी घर चैन से नहीं बैठने दूंगा। और मैं 5 साल के अंदर जो मैंने लड़ाइयां लड़ी हैं आपको भी पता है सबको। और मैं अब लड़ाई लास्ट में ही लड़ाई लड़ना चाहता हूं, ना तो गवर्नमेंट से लड़ना चाहता हूं और ना ही कंपनी से लड़ना चाहता हूं। अब लड़ाई जो है वो आपसे है, क्योंकि पैसा आपने लगवाया, पैसा आपकी वजह से लगा। जब मैं दड़ी बिछा के मुरादाबाद में बैठा था तो तुम लोग आते थे और तुम क्या कहते थे पता है कि बहुत जल्दी फैसला होने जा रहा है और पैसा मिलने जा रहा है। अब उन नालायकों के नंबर, उन नालायकों के मेरे पास नाम हैं। अब मैं उनके खिलाफ एफआईआर जब कराऊंगा तब आपको पता लगेगा कि भाई ये बता दे कब पैसा मिलने जा रहा है और कब चालू होने जा रही है, ये ब्रांच कब खुलेगी। ये सब कुछ मुझे याद है, तुमने क्या क्या कराया वो सारा कुछ ज्ञात याद है मुझे। तो अब मैं आपसे पुनः हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि 17 मार्च को आपके जीवन की बहुत बड़ी एक रेखा खींचेगी। अगर उस पर आप नहीं चले तो फिर सोच लेना कि आपके साथ होगा क्या। तो मैं आपसे नहीं, पूरे भारतवर्ष के जितने सीनियर हैं उनसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहता हूं, इन संगठन के लोगों के साथ खड़े हो जाओ, नहीं तो तुम्हारे दिन वो आएंगे जो भंगू के दिन हैं। तो मैं आपको चैलेंज के साथ कहना चाहता हूं, आप कुछ नहीं कर सकते, मैं सब कुछ करूंगा, क्योंकि आपके द्वारा जो पैसा मैंने लगाया, जैसे मैंने पैसा लगाया वैसे ही मैं लेना तुम लोगों से जानता हूं। अब ना ही मुझे कंपनी से मतलब है, ना इस गवर्नमेंट से मतलब है, मतलब है तो तुमसे, और तुमने ही लोगों को रोका है। तो मैं आप लोगों से विनती हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि प्रातः 10 बजे आप मेरे निवास स्थान मझोली से आगे ऋण मुक्तेश्वर मंदिर है, मंदिर के बराबर से एक रास्ता जाती है जो कि राहुल पेप्सी के बिल्कुल ठीक सामने, कोई भी आपको बता देगा, वहां पहुंचे। और मेरा नंबर है 9012500022। मुरादाबाद रविशंकर गौतम आपसे हाथ जोड़कर पूर्ण विनती करना चाहता है कि आप 17 मार्च को पहुंचे और जो लोग आपके प्रति कोई भी आवाज उठाना चाहता है तो उनका नाम मेरे पास जरूर लिख के आए। मैं आपका आभार प्रकट करूंगा कि आप आए और मेरा आपने सहयोग दिया, और मेरे जो भाई गरीब हैं जिनका पैसा नहीं मिला उनका भी आपने सहयोग दिया। तो अब मैं आगे की लड़ाई के लिए आपसे यह नहीं कहना चाहता कि आप इनकी जो बद्दुआएं अपने ऊपर लें। अब लड़ाई शुरू आपसे होगी और किसी से नहीं। जितने सीनियर EM और जितने लोग कंपनी में आज की डेट में काम कर रहे हैं, मैं उनसे खुल के चैलेंज करना चाहता हूं। कोई भी आए और मेरा नंबर है, मेरे से मिले, बात करना चाहे तो कर ले। तो मैं सबसे हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं, 17 मार्च आपके भविष्य की एक बहुत बड़ी नींव रखी जा रही है। आप आइए। सभी लोगों से अनुरोध, सभी को मेरा नमस्कार। पूरे भारत में ये चिंगारी बहुत तेजी से फैलने जा रही है। सभी को नमस्कार पूरे भारतवर्ष को। चाहता हूं, मैंने 5 साल अपनी लाइफ के खत्म किए हैं, तो तुम्हें भी घर चैन से नहीं बैठने दूंगा। और मैं 5 साल के अंदर जो मैंने लड़ाइयां लड़ी हैं आपको भी पता है सबको। और मैं अब लड़ाई लास्ट में ही लड़ाई लड़ना चाहता हूं, ना तो गवर्नमेंट से लड़ना चाहता हूं और ना ही कंपनी से लड़ना चाहता हूं। अब लड़ाई जो है वो आपसे है, क्योंकि पैसा आपने लगवाया, पैसा आपकी वजह से लगा। जब मैं दड़ी बिछा के मुरादाबाद में बैठा था तो तुम लोग आते थे और तुम क्या कहते थे पता है कि बहुत जल्दी फैसला होने जा रहा है और पैसा मिलने जा रहा है। अब उन नालायकों के नंबर, उन नालायकों के मेरे पास नाम हैं। अब मैं उनके खिलाफ FIR जब कराऊंगा तब आपको पता लगेगा कि भाई ये बता दे कब पैसा मिलने जा रहा है और कब चालू होने जा रही है, ये ब्रांच कब खुलेगी। ये सब कुछ मुझे याद है, तुमने क्या क्या कराया वो सारा कुछ ज्ञात याद है मुझे। तो अब मैं आपसे पुनः हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि 17 मार्च को आपके जीवन की बहुत बड़ी एक रेखा खींचेगी। अगर उस पे आप नहीं चले तो फिर सोच लेना कि आपके साथ होगा क्या। तो मैं आपसे नहीं, पूरे भारतवर्ष के जितने सीनियर हैं उनसे हाथ जोड़ के विनती करना चाहता हूं, इन संगठन के लोगों के साथ खड़े हो जाओ, नहीं तो तुम्हारे दिन वो आएंगे जो भंगू के दिन हैं। तो मैं आपको चैलेंज के साथ कहना चाहता हूं, आप कुछ नहीं कर सकते, मैं सब कुछ करूंगा, क्योंकि आपके द्वारा जो पैसा मैंने लगाया, जैसे मैंने पैसा लगाया वैसे ही मैं लेना तुम लोगों से जानता हूं। अब ना ही मुझे कंपनी से मतलब है, ना इस गवर्नमेंट से मतलब है, मतलब है तो तुमसे, और तुमने ही लोगों को रोका है। तो मैं आप लोगों से विनती हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं कि प्रातः 10 बजे आप मेरे निवास स्थान मझोली से आगे ऋण मुक्तेश्वर मंदिर है, मंदिर के बराबर से एक रास्ता जाती है जो कि राहुल पेप्सी के बिल्कुल ठीक सामने, कोई भी आपको बता देगा, वहां पहुंचे। और मेरा नंबर है 9012500022। मुरादाबाद रविशंकर गौतम आपसे हाथ जोड़कर पूर्ण विनती करना चाहता है कि आप 17 मार्च को पहुंचे और जो लोग आपके प्रति कोई भी आवाज उठाना चाहता है तो उनका नाम मेरे पास जरूर लिख के आए। मैं आपका आभार प्रकट करूंगा कि आप आए और मेरा आपने सहयोग दिया, और मेरे जो भाई गरीब हैं जिनका पैसा नहीं मिला उनका भी आपने सहयोग दिया। तो अब मैं आगे की लड़ाई के लिए आपसे यह नहीं कहना चाहता कि आप इनकी जो बद्दुआएं अपने ऊपर लें। अब लड़ाई शुरू आपसे होगी और किसी से नहीं। जितने सीनियर EM और जितने लोग कंपनी में आज की डेट में काम कर रहे हैं, मैं उनसे खुल के चैलेंज करना चाहता हूं। कोई भी आए और मेरा नंबर है, मेरे से मिले, बात करना चाहे तो कर ले। तो मैं सबसे हाथ जोड़ के कहना चाहता हूं, 17 मार्च आपके भविष्य की एक बहुत बड़ी नींव रखी जा रही है, आप आइए। सभी लोगों से अनुरोध, सभी को मेरा नमस्कार। पूरे भारत में ये चिंगारी बहुत तेजी से फैलने जा रही है। सभी को नमस्कार, पूरे भारतवर्ष।